Hello guys, welcome back to my channel. मैं Neelam Sharma, hair and makeup artist. कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं रॉयल लुक एक ब्राइडल का क्रिएट करा है और बहुत ही खूबसूरत लग रही थी मेरी ब्राइड। तो मैंने बहुत कुछ चेंज दिया है इसमें, बहुत सारी चीज़ें चेंज करी हैं पहले से, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और फर्स्ट टाइम हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आपको ये कैसा लगा लुक ये भी मुझे कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा, देन लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो चलिएगा चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। और इस तरह का लुक आप भी क्रिएट कर सकते हो अगर मेरी वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो, तो सारी चीज़ें आप सीख जाओगे। तो सबसे पहले आता है आपका क्लींजर, टोनर, मॉइस्चराइज़र। जो मेरी ब्राइड का जो स्किन टोन था वो फेयर टोन था। देन जो टाइप थी वो नॉर्मल था, मेरा फेस जो उनका था नॉर्मल फेस था, ना ही ड्राई था ना ही ऑयली था, मतलब कि दोनों मिक्स थे, नॉर्मल टू ड्राई। क्योंकि ये सीज़न के अकॉर्डिंग है कि विंटर में थोड़ा सा हमारा ड्राइनेस हो ही जाती है फेस पे। जो भी मैं यहाँ प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो ऑल स्किन टाइप यूज़ कर रही हूँ गाइस, क्योंकि मुझे बार बार कमेंट आता है कि आप स्किन का आ, कौन सी स्किन पे यूज़ कर रहे हो वो आप बताइए। तो जो भी मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो ऑल स्किन टाइप यूज़ कर रही हूँ। देन जो मॉइस्चराइज़र मैंने बायोटेक का यूज़ करा है वो ऑल स्किन टाइप है, आप कोई भी स्किन पे उसे दे सकते हो। तो सी टी एम जो भी मैंने करा है वो ऑल स्किन टाइप करा है, सारी चीज़ें मेरी ऑल स्किन टाइप हैं। तो यहाँ पे हम दे रहे हैं ई एल एफ का कंसीलर और मैंने फेयर टोन उनका यूज़ करा है। आज मैंने आईब्रो डिफाइन नहीं करी है, मैं लास्ट में आईब्रो डिफाइन करूँगी। आप फर्स्ट, क्योंकि अगर आप प्रोडक्ट ब्यूटी ब्लेंडर से लगाते हो तो वो आईब्रो पे लग ही जाता है, तो इसलिए ये चीज़ें मैं आज बाद में देने वाली हूँ। तो सिर्फ पहले क्या है कि मैंने कंसीलर लगाया, देन जो ब्यूटी ब्लेंडर मैं यूज़ कर रही हूँ वो पी ए सी ब्रांड का यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छा ब्यूटी ब्लेंडर है। अगर मैं अगर आप लोग चाहते हो कि अच्छा ब्यूटी ब्लेंडर तो आप प्लूम का ले सकते हो, पी ए सी का ले सकते हो, दोनों दोनों ही बेस्ट है, मेरे पास दोनों हैं। इसके बाद में मैं लूज़ पाउडर की हेल्प से उसे लॉक कर रही हूँ। लूज़ पाउडर जो ले रही हूँ मैं डर्मा का ले रही हूँ, क्रायलॉन डर्मा का। और आई शेडो पैलेट जो है वो मेरी कार्निवल है और मेरे सारे शेड इसमें अवेलेबल हैं। तो आजकल ब्राइड के लिए ना, ब्राइड क्या सबके लिए आपको ब्राइट्स कलर की ज़्यादा नीड होती है, इसलिए आपको एक ऐसी आई शेडो पैलेट आपके पास होनी चाहिए जो सारे कलर उसमें हों, ब्राइट्स हों, डार्क हों, सारे हों। तो यहाँ पे मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया था, देन एक ऑरेंज कलर भी लिया था ट्रांसलेशन एरिया पे लगाने के लिए, देन एक ब्राउन कलर लिया और एक डार्क ब्राउन कलर लिया। तो बहुत ईजी मैं एक हेलो आइज़ क्रिएट कर रही हूँ विदाउट कंसीलर और ग्लिटरी आइज़ मैं देने वाली हूँ, क्योंकि ब्राइड और ग्लिटरी आइज़ ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि ग्लिटर जब तक लगता नहीं है ना तो ब्राइट में चार चांद नहीं लग पाते हैं। तो आ, मैंने एक डार्क ब्राउन शेड जो है वो लिया था, मैंने ऊपर जहाँ हमारी कट क्रीज होती है वहाँ मैंने अप्लाई नहीं करा था, inner corner then outer corner दोनों पे मैंने ब्लैक को सॉरी ब्राउन को, डार्क ब्राउन को अप्लाई करा था। और यहाँ हम ले रहे हैं पी ए सी का गम और मिड में जहाँ मेरा प्रोडक्ट नहीं है, मैंने ब्रश की हेल्प से सिर्फ वहाँ वहाँ लगाया है। आप देख सकते हो कि आपको कहाँ कहाँ लगाना है और प्रोडक्ट का भी आपको पता होना चाहिए ना कि हम कहाँ अप्लाई कर रहे हैं। आप दोनों आइज़ में अच्छे से लगा लेंगे। अगर आपको टाइमिंग की शॉर्टेज है तो आप किस तरह से आइज़ का मेकअप दे सकते हो ना, वो भी एक खूबसूरत तरीके से। और ब्राइड का जो आइज़ का मेकअप है वो डार्क हो तो ज़्यादा बेटर है। उसके बाद में हम forever fifty two glitter apply कर रही हूँ। आप कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो। मेरा लूज़ ग्लिटर है तो गम हमने इसलिए लगाया था क्योंकि अपने ग्लिटर जो है उसे लॉन्ग टाइम तक स्टे करने के लिए। उसके बाद मैं एम का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रहे हैं। ये भी ऑल स्किन टाइप है। अगर किसी की ड्राई स्किन है तो उसका मॉइस्चर अच्छे से आपकी स्किन में आ जाता है। और जो भी मैं प्रोडक्ट लगा रही हूँ वो टेन से ट्वेंटी सेकेंड आपको गैप करना है, क्योंकि वीडियो है, हम कट कट करके लगाते हैं, तो इसलिए आप लोग को लगता होगा कि सारे प्रोडक्ट आप एक साथ लगा दोगे तो इस तरह का नहीं है बिल्कुल भी। आपको टेन से ट्वेंटी सेकेंड वेट करना है। देन कोई भी प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हो तो उसकी क्वांटिटी ना तो ज़्यादा लोगे ना कम लोगे, वो आप फेस के अकॉर्डिंग लोगे। किसी का ब्रॉड फेस होता है, किसी का छोटा फेस होता है, तो उस, उस अकॉर्डिंग प्रोडक्ट लिया जाता है। अगर आप ज़्यादा प्रोडक्ट ले रहे हो तो शायद हो सकता है कि थोड़े टाइम बाद मेकअप जो है वो आपका रिमूव हो जाए। उसके बाद में मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मैक का स्ट्रो क्रीम। स्ट्रो क्रीम मैं इसलिए यूज़ करती हूँ, ओनली मैं ब्राइड या इंगेजमेंट मेकअप के लिए यूज़ करती हूँ, जिससे ग्लासी लुक आपका आए। और यहाँ पे आज मैंने बिल्कुल चेंज कर दिया है, बेस पैलेट जो है वो मैंने रिकोड का मंगाया है। अगर आपको ये रिकोड का अगर बाय करना है तो आप इनकी साइड पे जाके परचेज़ कर सकते हो। और मुझे इसकी जो आ, मतलब मुझे इसकी क्वालिटी जो बहुत अच्छी लगी, क्योंकि ये हैवीनेस प्रोवाइड नहीं कराता, एक बहुत नॉर्मल सा बेस है और लगाने के बाद पता भी नहीं चल रहा था। और मैंने दो शेड अप्लाई करे थे और दोनों शेड मैंने अच्छे से आइज़ के नीचे मैंने अप्लाई करे थे। देन मेरी जो क्लाइंट थी उनके पिगमेंटेशन जैसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, उनके ऑल ओवर स्किन अच्छी थी। और ऐसी स्किन पे मेकअप करना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हमें ज़्यादा कुछ सोचने का नहीं होता है कि हमें बहुत कुछ लगाना है, ना ही हैवी प्रोडक्ट लग पाते हैं, लगाते हैं सॉरी हम, और जल्दी से मेकअप भी फिनिश हो जाता है। देन जिनके पिगमेंटेशन एरिया होता है ना, उनके बहुत सारे हमें प्रोडक्ट लगाने होते हैं, तो जिससे कि मेकअप की लेयर बाय लेयर बन जाती है। वो हमें इसलिए यूज़ करना होता है क्योंकि उनके पिगमेंटेशन को हमें ढकना होता है। तो जो इस बेस की जो रिकॉर्ड का जो बेस पैलेट है उसकी जो क्वांटिटी हम बहुत कम ले रहे हैं और आप देख सकते हो ब्लेंड होने के बाद भी आपको दिखाई नहीं दे रहा है कि हमने कुछ अप्लाई करा हुआ है। और आपके जो भी हल्का फुल्का पिगमेंट होता है वो फेस पे वो ये कवर कर लेता है और हैवीनेस बिल्कुल भी नहीं है। तो मुझे ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा। अगर आप लेना चाहते हो तो आप ये प्रोडक्ट ले सकते हो।
और उसके बाद में आप अच्छे से उसे ब्लेंड करेंगे और ब्लेंडिंग आपकी जितनी अच्छी होगी, मेकअप आपका उतना ही अच्छा होगा। हमारी ब्लेंडिंग बहुत मैंने इसमें कट कर दिया एडिट करने में, क्योंकि ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी होती है, क्योंकि ब्राइडल है हमारी और ब्राइडल खूबसूरत दिखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में हमें मेकअप जो है वो एच डी देना था, इसलिए मेकअप फॉरएवर एच डी में मैंने फाउंडेशन लिया था और फाउंडेशन लेने के बाद में वो ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही मैंने सारे फेस पे अप्लाई कर दिया था। और ये इतना अच्छा फाउंडेशन है, सीरियसली इतना अच्छा फाउंडेशन है कि इसकी कोई भी लेयर नहीं बनती है, ऐसे नेचुरल मेकअप लगता है। अगर आप ये यूज़ करना चाहते हो ना तो मेरी तरफ से तो मैं इसे हंड्रेड में से हंड्रेड दूँगी, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है ये मेकअप। क्योंकि ना आजकल मेरा मानना ये है कि आप लेयर बाय लेयर ना चढ़ाएँ, मेकअप एक नेचुरल मेकअप दिखना चाहिए जो क्लाइंट को बहुत अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करे। ये नहीं कि आप प्रोडक्ट सिर्फ थोपने पे लग जाओ। तो उसके लिए मुझे सीरियसली मुझे बहुत अच्छा लगता है ये प्रोडक्ट ना मेकअप फॉरएवर का। अभी तक का मेरा फेवरेट फाउंडेशन अगर कोई है तो वो ये है। मुझे मैक हुडा से भी खूबसूरत और नार से भी अच्छा makeup forever ultra H D. और एच डी के लिए आपको एच डी का मतलब ही ये होता है ना कि आपके ज़्यादा थिकनेस ज़्यादा दिखाई ना दे, ना हैवीनेस ज़्यादा दिखाई दे, नॉर्मल मेकअप लुक आपका दिखाई दे। और मैं उनका एक बेस से जो है वो पूरा नेक को कवर कर रही थी, क्योंकि दोनों चीज़ें ना अलग अलग दिखाई ना दें। उसके बाद में मैंने ई एल एफ का ही कंसीलर लिया था और एक ब्राइट शेड लिया था जो मैंने आइज़ पे कंसील किया था, वही मैं यहाँ पे कंसील कर रही हूँ। और उसे जहाँ जहाँ आपने प्रोडक्ट लगाया है वहीं वहीं आप कंसील करेंगे। तो आप देख सकते हो कि मैंने प्रोडक्ट ज़्यादा नहीं लगाए हैं, सिर्फ वहाँ हमें ज़रूरत पड़ती है ज़्यादा प्रोडक्ट लगाने की जहाँ उनके फेस पे पिगमेंटेशन ज़्यादा है, तिल ज़्यादा हैं, झाइयाँ हैं या डार्क सर्कल हैं या पिंपल्स हैं, वहाँ हमें ज़्यादा कवर करने की नीड होती है। अदरवाइज़ अगर किसी के फेस पे कोई पिगमेंटेशन नहीं है तो हमें ज़्यादा नीड नहीं होती है प्रोडक्ट लगाने की। तो आप बिल्कुल भी ज़्यादा प्रोडक्ट ना लगाएँ। और आप देख सकते हो मैंने ब्लेंड करके सिर्फ, और ये हम क्यों लगाते हैं हाईलाइट पॉइंट ना, कि यहाँ से फेस हमारा थोड़ा सा हाईलाइट दिखाई दे, तो इसलिए मैं हाईलाइट पॉइंट कर रही हूँ। और जिस दिन इनका मेकअप था उस दिन मेरे फोर ब्राइडल थी और मैं सिर्फ इन्हीं का ही ब्राइडल का मेकअप सूट कर पाई, क्योंकि मैंने इनके अभी तक चार लुक दे चुकी हूँ। तो दो लुक मैंने आपको दे दिए हैं, थर्ड ये मेरा आ रहा है और फोर मैं फिर आपको दिखाऊंगी कि इनके चार मेकअप लुक मैंने किस तरह से क्रिएट करे हैं और अलग-अलग प्रोडक्ट से किस तरह से क्रिएट करे जाते हैं। तो आगे एक और वीडियो आएगी इनके मेकअप की, तो वो भी आप देखना। रॉयल लुक, एकदम रॉयल लुक मैंने उनका दिया है वो भी। और उसके बाद में आपको लूज़ पाउडर से ना आपको अपना मेकअप सेट करना है। जो लूज़ पाउडर ले रही हूँ मैं वो शॉपरल का ले रही हूँ। कहीं कहीं प्रोडक्ट हम नहीं दिखा पाए तो मैं उनका साथ ही साथ आपको नाम भी बताए जा रही हूँ ना कि क्या हमने यूज़ करा था। यहाँ आपने लूज़ पाउडर जो यूज़ करा है वो शॉपरल का यूज़ करा था।
और आपको अच्छे से वो अपने मेकअप को जो है वो लॉक करना है। वैसे हमारा ना विंटर में मेकअप कहीं नहीं जाता है, आप ट्वेंटी आवर्स मेकअप आपका कहीं नहीं जाने वाला है। अगर आप अच्छे से लॉक करोगे तो, अगर लॉक नहीं करोगे तो मेकअप शायद पाँच छः घंटे बाद आपका ब्रेक होने लगे, तो इसलिए आपको लॉक करना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो सारे ऑल ओवर फेस को जो है वो आपको अच्छे से लॉक करना है। मैं पूरे फेस को उनके को लॉक कर रही हूँ। देन आज मेरी जो ब्राइड थी उनका बिल्कुल ये कहना था कि उन्हें ब्राउन्ज़र बिल्कुल भी नहीं लेना है और ब्लशर की क्वांटिटी भी उन्हें कम लेनी है, सिर्फ उन्हें नेचुरल लुक ही चाहिए। तो आज मैं ना ही इनकी नोज़ी कंटूर करने वाली हूँ, ना शेप फेस पे देने वाली हूँ। सिर्फ मैं यहाँ पे जो एक पिंक शेड में दे रही हूँ इनका, वो लॉरियल का दे रही हूँ ब्लशर का। और देन होज़ो को मैं आज हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ गाइज़। आज अगर आप देखो तो मैंने ज़्यादातर प्रोडक्ट बहुत चेंज करे हैं। तो आप लोग की मतलब कि मेरे को एक यूट्यूबर की रिकमेंड थी कि मैम बेस जो है वो क्रालोन डर्मा देन सुप्रा से हमें चेंज कुछ दिखाइएगा। तो मैंने आज आपको चेंज करने की दिखाया है चेंज करके। तो आप लोग अगर जो भी आपको चाहिए ना वो आप मुझे कमेंट डाउन करो, तो मैं वो अलग आपको दिखाने की कोशिश करूँगी। और गाइज़ एक और चीज़ ना, आज मैंने लिपस्टिक जो है वो बहुत खूबसूरत तरीके से लगाई है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ज़रूर देखिएगा। और हाईलाइट पॉइंट मैंने कर दिया है, नोज़ी पे भी हाईलाइट दिया है, देन चिक पे भी दिया है, चिन पे भी दिया है, अपर लिप्स पे दी, भी दिया है, देन फोरहेड पे भी दिया है। मैं इनका डबल चिन कट कट करने के लिए हल्का सा मैंने यहाँ पे ब्राउन्ज़र यूज़ करा था। देन आप आप देखिएगा मैं यहाँ पीएसी के ब्रांड से ही डार्क ब्राउन कलर से इनका जो आईब्रो है वो डिफ़ाइन कर रही हूँ। और आज जो आईब्रो डिफ़ाइन होंगी ना वो नॉर्मल लगेंगी, क्योंकि अगर आप पहले प्रोडक्ट लगाते हो देन बाद में भी लगाते हो तो थोड़ा सा हैवीनेस आ जाता है, इसलिए आज मैंने वो चीज़ अवॉइड करी, कुछ अलग आपको सिखाया कि आप बाद में भी इस तरह से भी अपनी आईब्रो को डिफ़ाइन कर सकते हो। देन मैंने हाईलाइट पॉइंट करा इनका, और वो भी होज़ो के हाइलाइटर से दिया था, और होज़ो का लाइटर भी बहुत खूबसूरत है। तो जहाँ यहाँ पे मैं जो लिपस्टिक इनको कैरी कर रही हूँ वो डार्क मैरून कलर कैरी कर रही हूँ, क्योंकि जो मेरी ब्राइड का लहंगा था वो डार्क ही था, इसलिए मुझे डार्क उन्हें लिपस्टिक देनी थी। देन मैं यहाँ पे एक ब्रश की हेल्प से जो है वो आउटलाइन क्रिएट कर रही हूँ, और आउटलाइन क्रिएट करने के बाद में आपको अच्छे से आउटलाइन क्रिएट करनी है। देन आप देख सकते हो मैं कितने अच्छे से उन्हें दे रही हूँ, जबकि यहाँ मैंने वीडियो थोड़ा फास्ट करा है। मैं ज़्यादातर फोकस बहुत अच्छे से फोकस देती हूँ कि लिपस्टिक जो है वो क्लाइंट की बहुत अच्छे से लगे, कहीं से भी ना निकले। अगर निकल गई है तो उसे आप बेस के बेस से किस तरह से उसे परफेक्ट लुक दे सकते हो, तो वो सब मैं देती हूँ, क्योंकि मुझे लिपस्टिक फैलना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो छोटे छोटे पॉइंट होते हैं ना कि आपको याद रखने बहुत ज़रूरी है कि कहीं से भी मेकअप आपका आ, मतलब कि बेकार ना लगे, कहीं से भी ये ना हो कि आपका यहाँ से आपके मेकअप में कोई कमी थी। तो आप देख सकते हो मैंने मिड में जो है लिप्स छोड़ दिया है, देन मैंने आउटलाइन जो है वो क्रिएट कर ली है और ऑलमोस्ट मेरी क्रिएट हो चुकी है। और उसके बाद में हम एक शेड लेंगे, वो भी एक रेड शेड लेंगे। यहाँ मैंने डार्क मैरून लिया था, देन उसके बाद में मैं एक रेड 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 कलर का सॉरी शेड लेने वाली हूँ लिपस्टिक का। और मैं अगर बताऊँ तो ये मेरी नॉर्मल ही लिपस्टिक कोई ब्रांड की नहीं है गाइज़। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए थे कि मैम आप कौन सा यूज़ कर रहे हो, और मुझे सीरियसली मेरे को बहुत अच्छी लगती है ये लिपस्टिक। ऐसा कोई ब्रांड नहीं है इनका कि कोई ब्रांड हो, नॉर्मल मेरी लिपस्टिक है और लॉन्ग वेयर तक है, लॉन्ग टाइम तक है। मैं सारे प्रोडक्ट ब्रांड के ही यूज़ करती हूँ, अदरवाइज़ मुझे कोई कोई चीज़ होती है ना कि हमें अच्छी लगती है, तो इसलिए मुझे ये लिपस्टिक वाकई बहुत अच्छी लगती है। और मैं मेरे पास इस ब्रांड में ही सारे कलर अवेलेबल हैं। और आप देख सकते हो उनके जो लिप्स हैं वो एक रोज़ी लिप्स जैसे लग रहे हैं, जैसे हमारा रोज़ होता है ना कि उसमें आउटलाइन डार्क होती है, देन मिड में जो है वो पिंकिश सा होता है, इसलिए मेरा वो पिंकिश लिप्स उनके सॉरी रोज़ जैसे लिप्स लग रहे हैं। उसके बाद में मैंने एक ब्राउन शेड से जो है वो वाटर लाइन के नीचे मेरे अप्लाई कर दिया है। उसके बाद में एक ब्राउन शेड में ले रही थी और ब्रश से मैं जहाँ हमारी वाटर लाइन होती है देन उसके नीचे ही मैं वो अप्लाई कर रही थी। और अप्लाई करने के बाद में मैं आज इनके लाइनर भी नहीं लगाने वाली हूँ। काजल लगाने के बाद में मैं उसे पाउडर से जो है वो ब्लेंड कर दूँगी, तो आज मैं लाइनर अप्लाई नहीं कर रही हूँ। और आप देख सकते हो कि जो मेरी ब्राइड का जो कितना खूबसूरत लग रही है। आप इस तरह से कोई भी काजल हो, मैं यहाँ पे फैशन कलर का काजल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि वो मुझे वाटर प्रूफ काजल है और वो कहीं भी नहीं निकलने वाला है। अगर आपके आंसू भी आ रहे हैं तब भी वो नहीं निकलेगा। और उसको लगाने के बाद में मैं एक पाउडर फॉर्म से उसे ब्लेंड करके थोड़ा सा ऊपर की साइड लेके आऊँगी और अच्छे से ब्लेंड करूँगी। और आप देख सकते हो कि कितना खूबसूरत लुक क्रिएट करा है आज मैंने। आई होप जो मेरी वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी। और आप मेरे को, मुझे पता है कि आप मेरे को बहुत प्यार कर रहे हो, तो इसलिए थोड़ा सा और प्यार दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। और आप देख सकते हो कि जो मेरी क्लाइंट है उनका रॉयल लुक जो है वो कितना खूबसूरत लग रहा है। मैंने इनके बहुत लाइट से कलर के लेंस भी कैरी किए थे। देन यहाँ पे मैं मस्कारा जो लोअर लेस लाइन के जो हेयर्स होते हैं ना, मैं वहाँ पे भी अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि आइज़ जो थोड़ा सा ब्रॉड ब्रॉड दिखाई देती हैं। उसके बाद में मैं यहाँ पे आईलैशेस कैरी कर रही हूँ और आईलैशेस जो गम लेती हूँ मैं वो पीएसी ब्रांड का लेती हूँ क्योंकि वो बहुत खूबसूरत है। और ऑलमोस्ट मेरा मेकअप जो है कंप्लीट हो चुका है। आई होप मेरी वीडियो आपको बहुत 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 हेल्प करती होंगी। तो प्लीज़ गाइज़ मेरे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन बटन को भी ज़रूर प्रेस करें और नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी जिससे कि आपको आगे की वीडियोज़ जो है वो मिल पाएँ। और ऐसे ही प्यार देते रहिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.